नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार तुर्किया vashikaran यंत्रा डॉट कॉम की तरफ से। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आतिश यंत्र बनाया जाता है। यंत्रों के काफ़ी प्रकार होते हैं, कुछ खिलाने वाले होते हैं, कुछ पिलाने वाले होते हैं, कुछ दबाने वाले होते हैं, तो कुछ जलाने वाले होते हैं। तो जो जलाने वाले होते हैं उनको कहते हैं आतिश यंत्र। तो इस हफ्ते मैं सिर्फ आतिश यंत्रों के बारे में बताऊंगा और ये काफ़ी सिंपल होते हैं, इसमें कोई मंत्र नहीं लगता। और जो आज का हमारा यंत्र है वो इतना पावरफुल है कि किसी को भी आपके वश में कर दे, सिर्फ ग्यारह दिनों में। आपको करना बस इतना है कि ये यंत्र जो है, अनार का जो पेड़ होता है उसकी एक डंडी तोड़ लाइए और उससे लाल चंदन से इसको बनाइए। ये यंत्र है। इस यंत्र को आपको बनाना है अनार की कलम से, लाल चंदन से, शुक्रवार के दिन। और फिर आपको करना बस इतना है कि एक मोमबत्ती लेनी है, जो सफेद वाली मोमबत्ती होती है, सफेद मोमबत्ती लीजिए और उसके बाहर बाहर कुछ इस प्रकार इसको लपेट दीजिए कि मोमबत्ती के साथ ये भी जो है जल जाए। ऐसे आपको ये इसमें रैप कर देनी है। तो ये मैंने पहले से रैप कर रखी है। और फिर आपको क्या करना है कि ये मोमबत्ती जला देनी है। ध्यान रखिए, अगर मोमबत्ती बुझ जाए तो इसको दोबारा जलाइए और जो इसके बाहर का यंत्र है वो जलना चाहिए। यकीन मानिए, ये इतना पावरफुल मंत्र है जो है हमारा यंत्र है कि जैसे जैसे ये यंत्र जलता है, आपके सामने वाला जो प्रेमी है, चाहे वो आपके हस्बैंड हो, चाहे वो आपकी वाइफ हो या फिर कोई गर्लफ्रेंड हो, वो इसको सहन ही नहीं कर पाएगी। जिसको भी आप सोच कर या फिर जिसके लिए भी आप ये कर रहे हो, वो पागल जैसा हो जाएगा इस यंत्र के प्रयोग के बाद। ग्यारह दिनों तक आपको ये करना है। ग्यारह दिनों तक कीजिए और देखिए अगले ही दिन, अगली ही सुबह वो आपके पास होगा। इसको करने का समय है शाम को छह से नौ बजे के बीच, या फिर आप कीजिए इसको बारह बजे। ये दो ही समय है, इसमें आप कर सकते हो। और इसमें ध्यान देने की ये बात है कि इसमें आपका यंत्र पूरा जलना चाहिए। अगर यंत्र ना जले तो फिर इसका कोई फायदा नहीं है। यंत्र पूरा जलना चाहिए जब तक आप इसके पास ही बैठे रहे, जब तक यंत्र ना जले।
और ऐसा भी हो सकता है कि इस मोमबत्ती को ना जलाकर आप इसको चूल्हे में डाल दें, लेकिन चूल्हा आजकल मिलना बहुत मुश्किल है। पहले ज़माने में इस यंत्र को चूल्हे में जला दिया करते थे बनाकर ऐसे बिल्कुल, लेकिन अब जो है चूल्हा मिलना मुश्किल है, तो ये इस तरह से हम कर सकते हैं। अगर इसके बारे में कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में देखिएगा, नीचे आपको एक लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक कीजिए और अपनी जो भी क्वेरी मुझे भेजिए और मैं उसको 24 घंटे में समाधान करूंगा। Thank you.